दोस्तों नमस्कार। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन हमारे साथ रहता है जब भी किसी ऐसी भैंस को देखते हैं जो एक या दो दिन में ही बच्चा देने वाली है। अब मान लीजिए आज या कल में बच्चा देने वाली है और वो खाना पीना नहीं कर रही है, तो वहाँ एक बहुत बड़ी दुविधा रहती है कि हम क्या इलाज करवाएं। यानी एक या दो दिन में बच्चा देने वाली होती है, वहाँ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम यह रहती है कि अगर ऐसी कंडीशन में एंटीबायोटिक लगाया जाए तो कई बार नुकसान हो सकता है। अगर ऐसी कंडीशन में कोई दर्द का Injection लगाया जाए तो नुकसान हो सकता है। अगर दर्द का Injection लगवा दिया गया तो फिर बच्चा देने में देरी हो जाएगी और ज़्यादा। तो ऐसी कंडीशन में बड़ा ही असमंजस्य रहता है कि आखिर इलाज किस तरीके से किया जाए, क्या इलाज किया जाए। तो दो चीज़ें आज मैं आपको विशेष बताऊंगा जो इस जगह बहुत गजब का काम करती है। एक चीज़ मेरे हाथ में आप देख पा रहे हैं और वो है बेलामिल Injection, यानी normally B complex with liver extract injection. जी हाँ, ये लगा करके आप इसकी भूख को चालू करवा सकते हैं। लेकिन एक बात विशेष सुनिएगा कि अगर मान लीजिए टेम्परेचर हाई है, भाई पहले जाते ही टेम्परेचर देखा जाएगा, यहाँ इसका हाई नहीं है, यहाँ इसका नॉर्मल है, लेकिन अगर टेम्परेचर हाई हो तो इसकी जगह हाईविट प्लस को यूज़ किया जा सकता है। लेकिन नॉर्मल टेम्परेचर यानी 103 डिग्री फ़ारेनहाइट से नीचे नीचे अगर टेम्परेचर मिल रहा है, ऐसी कंडीशन में सबसे बेस्ट है कि सिर्फ और सिर्फ बी कॉम्प्लेक्स ही लगाया जाए। सेकंड जो वर्क इसमें करना रहता है वो है फ्रेंड होम्योपैथी मेडिसिन। यहाँ होम्योपैथी मेडिसिन मंगवाई जाएगी। होम्योपैथी में आती है नक्स वोमिका। जी हाँ, इस कंडीशन में नक्स वोमिका बहुत ही शानदार रहेगी। 200 पोटेंसी में ला करके और एक एक एम एल अगर सुबह शाम इसको दिया जाए मात्र 2 से 3 दिन, जितने में कंप्लीट क्लियर खाना पीना एकदम से सही कर देगी। इसके अलावा अगर मान लीजिए लेबर पेन है, यानी कि बच्चा देने की जो प्रक्रिया है अंदर से शुरू हो गई है, तो ऐसी कंडीशन में कोई भी दवा का कोई असर नहीं होगा। वो एक दिन कम खाएगी पिएगी, बिल्कुल भी नहीं खा पी सकती है, कि मतलब बिल्कुल भी एकदम से ना खाए और फिर बच्चा दे देगी। तो ऐसी कंडीशन में नंबर वन घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है भाई, जो बच्चा देगी उसको तकलीफ तो होगी ही होगी। तो वहाँ हाई एंटीबायोटिक, हायर एनाल्जेसिक देने की आवश्यकता नहीं रहती है। कई बार हाई एंटीबायोटिक, हाई एनाल्जेसिक से प्रॉब्लमें बढ़ जाती है, कम होने की बजाय बढ़ जाती है। इसीलिए आप पशुपालक हैं तो तसल्ली रखें, आराम से खाने पीने लग जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी अगर एज ए ट्रीटमेंट कुछ करना चाहें तो मेरे हाथ में मैंने आपको बी कॉम्प्लेक्स बताया, नक्स वोमिका बताया, इन दोनों का इस्तेमाल बिल्कुल सुरक्षित है। बाकी एनाल्जेसिक एंटीबायोटिक बिल्कुल नहीं लगेंगे। बस ऑनर से हम यही कहेंगे कि भाई ये बच्चा देने वाली है तो एक या दो दिन थोड़ा सा कम खाएगी पिएगी, आप चिंता ना करें, एकदम से ठीक हो जाएगी बात।